जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Sagar Gupta, desire to learn में आपका स्वागत है। तो जैसा कि आपको थंबनेल देख के पता लग गया होगा कि अपन टॉप टेन Current Affairs पढ़ने वाले हैं AFCAT के रिलेटेड। और बेसिकली मैं आपको बता दूं कि टॉप टेन Current Affairs तो हैं, बट उससे रिलेटेड मैंने बहुत सारी चीज़ों को कनेक्ट करके आपके लिए बताया है और ये आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा रिलेवेंट हो सकते हैं। और जैसा कि पी वाई क्यूज़ होते हैं, आपको पता है कि AFCAT में पाँच, चार पाँच Current Affairs आ जाते हैं, तो जो भी आपके पी वाई क्यूज़ से रिलेटेड Current Affairs होते हैं, मैंने उसके ही रिलेटेड आपके Current Affairs बनाए हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं और डॉट्स को कनेक्ट करते हैं। सो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देख लेते हैं। जैसा कि आप सबको पता है कि AFCAT में हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है कैपिटल से रिलेटेड, या तो उसका कैपिटल सिटी दे दिया जाएगा या उसका कंट्री दे दिया जाएगा। तो आपको क्या लगता है, क्या ये रैंडम होता है? नहीं, ये रैंडम नहीं होता है। जो कंट्री सबसे ज़्यादा न्यूज़ में होती हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। तो मैंने कुछ कंट्रीज़ ली हैं, वो अपन देख लेते हैं। तो Zagreb is the capital of which country? Croatia, Morocco, Cyprus, Guyana. जैसे कि आपको पता है कि क्रोएशिया काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था और क्रोएशिया ने ज्वाइन किया था यूरोजोन ग्रुप। तो जैसा कि आपको पता है, मैंने आपसे डिस्कस भी किया था। तो क्रोएशिया का कैपिटल है ज़ैग्रेब और मोरक्को, मोरक्को जिसका कैपिटल है रैबिट, ठीक है, मोरक्को भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था। और सिप्रस, सिप्रस के अभी रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट हुए हैं, तो इसका कैपिटल है निकोसिया, ठीक है, निकोसिया, ये आप याद रखेंगे। गुआना, जैसा कि आपको पता है, गुआना के अभी रिसेंटली प्रेसिडेंट आए थे मोहम्मद इरफान अली खान अपने भारतीय प्रवासी दिवस में, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इसका कैपिटल क्या है? इसका कैपिटल है जियोर्ज टाउन, ठीक है। मेरे हिसाब से गुआना आपसे पूछा जा सकता है, तो आप गुआना का याद रखेंगे। सिप्रस, निकोसिया, मोरक्को, रैबेट और ज़ैग्रेब है क्रोएशिया का, ठीक है। अब कुछ कैपिटल्स और देख लेते हैं, एक लिस्ट बनाई है मैंने आपके लिए। तो देखिए इसमें कौन-कौन सी कंट्रीज हैं वो अपन देख लेते हैं। पेरू, ठीक है, पेरू जिसका कैपिटल क्या है? लीमा, ठीक है, याद रखिएगा। अर्जेंटीना, अर्जेंटीना जिसने फीफा वर्ल्ड कप जीता था, तो उसका कैपिटल आपको याद रखना है ब्यूनस एरिस, ठीक है, सबको ही पता होगा। हवाई, हवाई काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है क्योंकि यहाँ के अभी लास्ट प्रिंसेस थी वो एक्सपायर हो गई थी, उनका देहांत हो गया था, तो हवाई का कैपिटल है होनोलुलु, ठीक है। इजिप्ट, इजिप्ट का जैसा आपको पता है कि इजिप्ट के प्रेसिडेंट जो, अ, जिनका नाम है अब्दुल फतेह अल सीसी, वो आए थे अपने इंडिया में 26 जनवरी को, है ना, एज अ चीफ गेस्ट। तो इसलिए आपको इजिप्ट का भी कैपिटल पता होना चाहिए। इजिप्ट का कैपिटल है कायरो, ठीक है। ब्राज़ील, ब्राज़ील काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है, बहुत सारी इमरजेंसी डिक्लेयर करता रहता है, या अभी रिसेंटली उसके प्राइम मिनिस्टर बने थे लूला डी सिल्वा, ठीक है। तो ये आपको बहुत ईजी कैपिटल है ब्राज़ीला, बाकी ये पूछा नहीं जाएगा, ठीक है। साउथ सूडान, साउथ सूडान भी न्यूज़ में रहता है, इसका कैपिटल है जूबा, ठीक है, जूबा। और अगर मैं आप बात करूँ Cuba, Cuba sugar bowl of the world, तो इसका कैपिटल है हवाना, ठीक है, हवाना।
बॉस्निया, बॉस्निया जो अभी रिसेंटली ट्वेंटी एट्थ मेंबर बनने वाला है यूरोपियन यूनियन का, तो ये न्यूज़ में आ गया था, तो इसका आपको याद रखना है। ये बोस्निया का कैपिटल सेराजीवो, शायद बहुत कम लोगों को बॉस्निया का कैपिटल पता होगा, बट अब आपको पता लग गया होगा सेराजीवो, ठीक है। एम्स्टर्डम, एम्स्टर्डम किसका कैपिटल है? नेदरलैंड का। नेदरलैंड भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है, तो नेदरलैंड का कैपिटल है एम्स्टर्डम, ठीक है। कजाकिस्तान, कजाकिस्तान का कैपिटल है अस्ताना, ठीक है। अस्ताना जहाँ पे अभी रिसेंटली अभी एक चैंपियनशिप होगी, फीडे वर्ल्ड कप चैंपियनशिप, जो कि चेस से रिलेटेड है, ठीक है। और फीजी, फीजी में हुआ हिंदी कॉन्फ्रेंस, फीजी में हुआ था Hindi conference, world Hindi conference, तो बेसिकली ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो फीजी का कैपिटल क्या है? फीजी का कैपिटल है सुवा, ठीक है। केनिया, केनिया में भी एक कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसका कैपिटल क्या है? केनिया, जिसका कैपिटल है नायरोबी, ठीक है। आप ध्यान रखेंगे केनिया का कैपिटल नायरोबी। इथोपिया, इथोपिया का कैपिटल है एडिस अबाबा, ठीक है, एडिस अबाबा। सोमालिया, सोमालिया का कैपिटल है मागादिशु, मागादिशु। आपको इनमें से एक आध कैपिटल देखने को मिल सकता है, ये मेरे क्वेश्चन से बनाए गए हुए हैं जो न्यूज़ में थे ज़्यादा से ज़्यादा, मैंने उनको कवर किया है। बाकी अगर आपके कोई भी कैपिटल आता है तो आप उसे क्वेश्चन बिल्कुल सॉल्व कीजिएगा, थोड़ा सा उसमें दिमाग लगाइएगा, आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। जो न्यूज़ में होगा वही कैपिटल आपसे पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैसा कि आप सबको पता है कि मिलिट्री एक्सरसाइज, नेवी या कुछ भी क्वेश्चंस आपसे defence से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा जाता है AFCAT में, तो अपन उससे रिलेटेड सारी चीज़ें अपन यहाँ पे कवर कर लेंगे। तो the inaugural edition of the bilateral air exercise, आपको एयर एक्सरसाइज का नाम बताना है। बेसिकली AFCAT exam है तो एयर एक्सरसाइज से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये कौन कौन सी कंट्री के बीच में हुई थी? ये हुई थी INDIANAIRFORCE और जापान एयर सेल्फ ग्रुप के बीच में। और ये कहाँ पे कंक्लूड हुई थी? ये हुई थी जापान में। तो आप एक्सरसाइज का नाम समझ ही चुके होंगे, ये फर्स्ट टाइम हुआ था इनॉग्रल एडिशन जैसा कहा। तो ये इसका नाम क्या है? इसका नाम है एक्सरसाइज वीर गार्जियन, ठीक है। एक्सरसाइज वीर गार्जियन और धर्मा गार्जियन किसके साथ होती है? धर्मा गार्जियन भी होती है जापान के साथ, ठीक है। अब अपन इसमें एक्सरसाइज देख लेते हैं, एक्सरसाइज साइक्लोन। एक्सरसाइज साइक्लोन भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये किसके बीच में हुई थी? ये हुई थी इंडिया और इजिप्ट के बीच में, ठीक है, इंडिया और इजिप्ट के बीच में। इसकी लोकेशन क्या है? इसकी लोकेशन है भाई राजस्थान, ठीक है, राजस्थान कहाँ पे हेल्ड हुई थी? राजस्थान में। और अगर मैं आपसे बात करूँ युद्ध अभ्यास, युद्ध अभ्यास कौन-कौन सी कंट्री के बीच में होती है? तो ये होती है भारत और यूएस के बीच में। काफ़ी बार क्वेश्चन आता है। और ये कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी औली उत्तराखंड में, ठीक है, औली उत्तराखंड में। एक्सरसाइज मालाबार, एक्सरसाइज मालाबार आपको पता है कि क्वाड कंट्रीज के बीच में होती है, बहुत बार पूछा जाता है। तो ये कौन-कौन सी कंट्री के बीच में हुई थी? ये हुई थी इंडिया, यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे। और इस बार होस्ट करने वाली है कौन सी कंट्री? इस बार होस्ट करने वाली है ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अपन एक एक्सरसाइज देख लेते हैं कि कौन कौन सी एक्सरसाइज आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है। सो नेवल एक्सरसाइज देख लेते हैं कि कौन कौन सी इंपॉर्टेंट है। जैसे कि पता है आपको सिटमैक्स, सिटमैक्स में कौन सी आईएनएस ने पार्टिसिपेट करा आपसे डायरेक्ट पूछा जा सकता है। तो आईएनएस करमुक ने पार्टिसिपेट करा, एक्सरसाइज संगम जिसमें पार्टिसिपेट करा आईएनएस अभिमन्यु ने। फर्स्ट इंटरनेशनल फ्लीट रिव्यू जो कि होस्ट की गई थी बांग्लादेश के द्वारा, ये भी आपको पता होना चाहिए, है ना। और ये एक्सरसाइज के पार्टिसिपेंट्स हैं कि कौन कौन सी कंट्रीज इसमें पार्टिसिपेट करती है। इंडो पैसिफिक एंड्यूवर में पार्टिसिपेट करा आईएनएस जलस्वा और आईएनएस कावरती ने, ठीक है। मालाबार एक्सरसाइज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आईएनएस शिवालिक एंड आईएनएस कामारोता, ठीक है। तो आप ये इसको याद रखेंगे बिल्कुल। शी शॉट, शी शॉट में पार्टिसिपेट करा आईएनएस ट्राइकंड ने, जिससे होस्ट की गई थी जापान के द्वारा। नसीम अलबार भी आप याद रखेंगे, नसीम अलबार किस किस के बीच में होती है, तो वो होती है भारत और ओमान नेवी के बीच में, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूँ INS Trikand and offshore vessel Sumitra ने इसमें पार्टिसिपेट करा। शायद आपको ये थोड़ा बोरिंग लग रहा होगा, बट ये आपके CDS और NDA और AFCAT सबके लिए इंपॉर्टेंट है और एक क्वेश्चन आपका यहाँ से डेफिनेटली बनता ही है, ठीक है। India Mozambique Tanzania trilateral exercise जिसमें पार्टिसिपेट करा आईएनएस तरकश ने, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। सेवन्थ एडिशन ऑफ आईबीएसएमआर जिसमें पार्टिसिपेट करा आईएनएस तरकश ने, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखने वाले हैं। नेक्स्ट देखते हैं अपन INDIANARMY की। सो नेक्स्ट अपन देख लेते हैं INDIANARMY एक्सरसाइज कौन कौन सी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए, ठीक है। फर्स्ट है अग्नि वॉरियर। अग्नि वॉरियर किसके बीच में होती है? होती है सिंगापुर और इंडिया के बीच में। कहाँ पे हुई? ये हुई महाराष्ट्र में। सुदर्शन प्रहार ये INDIANARMY के द्वारा होस्ट की जाती है, कहाँ पे हुई? राजस्थान में। संचार बोध ये भी INDIANARMY के द्वारा होस्ट की जाती है, ये हुई पंजाब में। सूर्य किरण काफ़ी बार पूछी गई आपके AFCAT एग्जाम में, तो सूर्य किरण होती है भारत और नेपाल के बीच में और ये इस बार होस्ट की गई नेपाल में, है ना। तो कजिंद 2022 बहुत बार पूछी गई है आपके एग्जाम में, और ये होस्ट की जाती है इंडिया और कजाकिस्तान के द्वारा और ये इस बार होस्ट की गई मेघालय उमरोई में, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे। हरिमो शक्ति, हरिमो शक्ति भी बहुत बार पूछी गई है, तो ये मलेशिया के द्वारा होस्ट की जाती है इंडिया और मलेशिया, और इस बार मलेशिया में होस्ट की गई। गरुड़, गरुड़ा शक्ति इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में होती है, करवांग में ये होस्ट की गई, ठीक है। शत्रुंश, शत्रुंश INDIANARMY के बीच में होती है, है ना, ये इंटरनल एक्सरसाइज है और ये राजस्थान में हुई, ठीक है। जिसमें मैंने अगर ये लगाया, स्टार लगाया, तो वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है।
और मानेसर एंटी टेरर एक्सरसाइज ये जो एस कंट्रीज़ होती है इनके बीच में होती है और इस बार होस्ट की गई भारत के द्वारा, ठीक है। स्ट्रेंथ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछी गई है। तो ये होती है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, ये तो आपको सबको पता है, बट कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी राजस्थान में, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे। युद्ध अभ्यास जैसा मैंने आपको बताया था इंडिया और यूएस के बीच में होती है, इस बार हुई औली उत्तराखंड में, आपसे ये पूछा जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं। सो, जैसा कि आपको पता है कि AFCAT एयरफोर्स का एग्जाम है तो आपके लिए एयरफोर्स की एक्सरसाइज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो वो अपन एक बार देख लेते हैं, है ना। गरुड़ा सेवन्थ एयर एक्सरसाइज किस किस के बीच में होती है? तो ये होती है भारत और फ्रांस के बीच में, ठीक है। इंडिया और फ्रांस के बीच में होती है। और ये कहाँ पे होस्ट की गई थी? तो ये होस्ट की गई थी जोधपुर में, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा एक्सरसाइज राजस्थान में होस्ट की जाती है। पिच ब्लैक एक्सरसाइज मेनली होती है किस किस के बीच में? ये होती है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया नेवी के बीच में, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया नेवी के बीच में। और इस बार सेवनटीन कंट्रीज अराउंड अदर्स ने पार्टिसिपेट भी करा था, तो ये चीज़ भी आप ध्यान रख सकते हैं। एक्सरसाइज उदार शक्ति, एक्सरसाइज उदार शक्ति होती है भारत और मलेशिया के बीच में, ठीक है, भारत और मलेशिया एयरफोर्स के बीच में होती है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। और एक्सरसाइज उदार शक्ति और एक समन्वय, ठीक है, समन्वय एक इंटरनल एक्सरसाइज है एयरफोर्स की, इसे होस्ट किया गया था आगरा में, ठीक है। ये दो एक्सरसाइज और मैं बताता हूँ आपको, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपसे बहुत बार पूछी भी गई है एक्सरसाइज। तो एक एक्सरसाइज है ईस्टर्न ब्रिज, ठीक है, ईस्टर्न ब्रिज ये एयरफोर्स की एक्सरसाइज है, आपसे बहुत बार ये एग्जाम में पूछी गई है। तो ये होती है इंडिया और ओमान के बीच में, ठीक है, इंडिया और ओमान के बीच में। और एक एक्सरसाइज और है डेजर्ट नाइट, ठीक है, डेजर्ट नाइट जैसे गरुड़ा सेवन्थ एक्सरसाइज है, ठीक है, वैसे ही एक है डेजर्ट नाइट। डेजर्ट नाइट ये किसके बीच में होती है? ये होती है इंडिया और फ्रांस के बीच में, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो, जैसा कि आपको सबको पता है कि फीफा वर्ल्ड कप अभी रिसेंटली होस्ट हुआ है ना, उसमें अर्जेंटीना ने जीता। तो ये कहाँ पे होस्ट हुआ? ये होस्ट हुआ कतर में। तो डेफिनेटली यहाँ से एक क्वेश्चन आने के चांसेस हो सकते हैं, है ना। तो ये इसे जीता किसने? इसे जीता अर्जेंटीना ने। आपसे पूछा जा सकता है कि किसको हराया था, तो किसको हराया था भाई? हराया था फ्रांस को। थर्ड सेकंड पे रहा फ्रांस, थर्ड पे रहा क्रोएशिया, फोर्थ पे रहा मोरक्को, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रख सकते हैं। आपको ये चीज़ें ध्यान रखना है। मोरक्को जिसका कैपिटल मैंने अभी आपको बताया रैबिट, और फ्रा, फ्रांस का तो सबको पता होगा पेरिस, ठीक है। ब्राज़ील का ब्राज़ीला और क्रोएशिया जिसका कैपिटल है ज़ैग्रेब, ठीक है। इसलिए ये सारी कंट्रीज़ न्यूज़ में आई थी। थोड़ा सा अपन डिटेल में देख लेते हैं कि फीफा में और क्या इंपॉर्टेंट है।
तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि गोल्डन बूट, गोल्डन बूट आपको याद रखना है। गोल्डन बूट मतलब मोस्ट नंबर ऑफ गोल्स किसने किए थे, तो वो किए थे एम्बापे। एम्बापे कहाँ के प्लेयर हैं? वो हैं फ्रांस के प्लेयर, ठीक है। गोल्डन ग्लोब अवार्ड किसको मिला था ग्लोब्स, ग्लोब्स के लिए? तो वो मिला था एमिलियानो मार्टिनेज़, ठीक है, ये अर्जेंटीना के हैं, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। गोल्डन बॉल, ठीक है, परफॉर्मर ऑफ द टूर्नामेंट अपने लियोनेल मेसी जी को मिला था, ये हैं अर्जेंटीना के, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। यंग प्लेयर अवार्ड मिला था एंजो फर्नांडिस के, ये भी अर्जेंटीना के हैं। फीफा फेयर प्ले अवार्ड मिला था किसको? वो मिला था इंग्लैंड को, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है कि होस्ट किया था कतर ने और इस बार का जो मैस्कट था वो था लाइव, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। आपसे बहुत बार पूछा गया है कि जो फर्स्ट फीफा वर्ल्ड कप हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? वो हुआ था भाई उरुग्वे में, ठीक है, उरुग्वे में हुआ था और ये 1930 में हुआ था। और इसे जीता किसने था? इसे जीता भी उरुग्वे ने था, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। और सबसे ज़्यादा टाइटल्स अगर जीते हैं तो वो हैं ब्राज़ील ने, और मोस्ट रिसेंट भी विनर कौन सा है? मोस्ट रिसेंट विनर है अर्जेंटीना, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप छोटी-छोटी चीज़ें ध्यान रखेंगे और ये जो अवार्ड्स हैं वो आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं। सो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, who crown the seventy first Miss Universe 2022। बहुत बार इस टाइप के क्वेश्चंस मैंने देखे हैं कि AFCAT पूछ लेता है, तो अपन इसे थोड़ा सा डीप में डिस्कस कर लेते हैं। दिविता राय, ठीक है, बॉनी गैब्रियल, हरनाज कौर सिंधु, मैक्स स्मिथ, ठीक है। आपको बताना है कि किसने ये अवार्ड जीता है, मिस यूनिवर्स का टाइटल ये जीता है, तो ये जीता है बॉनी गैब्रियल ने, ठीक है, बॉनी गैब्रियल। और भी कुछ टाइटल्स है, अपन आगे डिस्कस करते हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टाइटल्स हैं। तो अगर मैं आपसे बात करूं कि मिस इंडिया 2022 ये किसने जीता था, तो ये जीता था सीनी सेठी ने, ठीक है, सीनी सेठी, आप ये नाम याद रखेंगे, सीनी सेठी ने जीता था मिस इंडिया का टाइटल, ये है कर्नाटका की। अब आपसे पूछा जाएगा मिसेज वर्ल्ड, ठीक है, मिसेज वर्ल्ड किसने जीता था, तो मिसेज वर्ल्ड जीता था किसने, सरगम कौशल ने, ठीक है, सरगम कौशल ने जीता था, है ना। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। मिस दीवा यूनिवर्स किसने जीता था, तो ये जीता था दिविता राय ने, ठीक है। मिस यूनिवर्स अलग है, मिस दीवा अलग है, तो ये आप ध्यान रखेंगे। और मिस यूनिवर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है, ये जीता था किसने, बॉनी गैब्रियल ने, ठीक है, जैसा कि मैंने आपको बताया बॉनी गैब्रियल ने, है ना। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many people awarded with the Padma Vibhushan 2023। जैसा कि आपको पता है कि अवार्ड से क्वेश्चन एक आता ही है, कोई भी एग्जाम हो, AFCAT हो, CDS हो, NDA हो, कोई भी defence का एग्जाम हो, अवार्ड्स उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं। तो अपन ये सारे अवार्ड्स एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो पद्म विभूषण काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो कितने पी-, कितने लोगों को पद्म विभूषण से नवाजा गया, 3, 4, 5, 6। तो 6 लोगों को पद्म विभूषण से नवाजा गया, अपन वो 6 लोगों के नाम अपन को याद होना चाहिए। देखते हैं आगे।
तो फर्स्ट पे है श्री बालकृष्ण दोषी जिन्हें, जिनका रिसेंटली अभी देहांत भी हो गया था। कौन सी फील्ड में मिला इन्हें? तो इन्हें मिला आर्किटेक्चर की फील्ड में, ठीक है। ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? ये बिलोंग करते हैं गुजरात से, ठीक है। श्री दिलीप महालनोबिस, ठीक है, ये कौन सी फील्ड से थे? ये थे मेडिसिन से, आपसे ये पूछा जा सकता है। ये बिलोंग करते थे वेस्ट बंगाल से, ठीक है। इन तीनों को मरणोपरांत अवार्ड से सम्मानित किया गया। अगर मैं आपसे बात करूँ श्री मुलायम सिंह यादव जी, ठीक है, श्री मुलायम सिंह यादव जी ये पब्लिक अफेयर से बिलोंग करते थे, यूपी के चीफ मिनिस्टर भी रहे, तो ये आपको ध्यान रखना है ये कहाँ से थे? उत्तर प्रदेश से। अब तीन अवार्ड्स और देखते हैं। तो आपको जैसा कि पता है श्री जाकिर हुसैन, ठीक है, जाकिर हुसैन आपको पता है तबला प्लेयर है, तो ये आर्ट से बिलोंग करते हैं और ये कहाँ से थे? ये थे महाराष्ट्र से, ठीक है। अब आपको एक और यार नाम याद रखना है श्री एस एम कृष्णा, ये पब्लिक अफेयर से बिलोंग करते हैं और ये कहाँ से हैं? ये हैं कर्नाटका से, ये आपको याद रखना है। और श्री श्रीनिवास वरदान, ठीक है, श्री श्रीनिवास वरदान ये कहाँ, ये कौन सी फील्ड से हैं? ये है साइंस एंड इंजीनियरिंग से और ये बिलोंग करते हैं यूएसए से, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा ये आपको छः की छः नाम आपको याद होना चाहिए, आपसे फील्ड भी पूछ सकते हैं, तो आप ये याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो सिक्स्थ क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आपको पता है कि भारत ने सेवेंटी फोर्थ रिपब्लिक डे सेलिब्रेट किया और इस टाइप का क्वेश्चन हर बार पूछा भी जाता है। तो कौन से टेब्ल्यू को बेस्ट प्राइस से नवाजा गया? ठीक है, बेस्ट, अ, टेब्ल्यू था जिन कौन से स्टेट का था? उत्तराखंड, गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान। तो जैसा आप सबको पता है कि उत्तराखंड का बेस्ट टेब्ल्यू था, तो अपन को ये याद होना चाहिए कि बेस्ट टेब्ल्यू था उत्तराखंड का। अगर मैं आपसे थोड़ा सा और डीप में डिस्कस करूँ तो देखते हैं आगे। अगर मैं आपसे बात करूँ कि सेवेंटी फोर्थ रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन के जो चीफ गेस्ट थे वो कौन थे? वो थे अब्दुल फतेह अल सीसी, इजिप्ट, जिसका कैपिटल क्या है? कायरो, ठीक है, आपसे पूछा जा सकता है। और इसमें कुछ कुछ अपन इंपॉर्टेंट देखते हैं, जैसे लेफ्टिनेंट कमांडर दिशा अमृत, ठीक है, ये first women naval air operation official बनी थी जिनने लीड किया था INDIANNAVY कंटिंजेंट को, ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। और फर्स्ट हुआ था वुमेन पर्सनल जिनने पार्टिसिपेट किया था बॉर्डर सिक्योरिटी केमल कंटिंजेंट में, ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। And all women contingent from CRPF, ठीक है, इसने फर्स्ट टाइम पार्टिसिपेट किया था, तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे। जैसा कि आपको पता है कि पैरा एसएफ होती है, पैरा एसएफ होती है आर्मी की, नेवी की होती है मार्कोस, ठीक है, उसी तरीके से होती है एयरफोर्स की गरुड़ स्पेशल फोर्सेस, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके AFCAT में पूछा जा सकता है कि गरुड़ स्पेशल फोर्सेस काय की होती है, ठीक है, आर्मी की होती है, नेवी की होती है, एयरफोर्स की होती है, कोस्ट गार्ड की होती है। इजी क्वेश्चन है, बट कुछ लोग कंफ्यूज हो जाएंगे जो नहीं अवेयर हैं। तो ये भाई INDIANAIRFORCE में पार्टिसिपेट किया first time in the Republic Day parade, और इसको हेड इस किसने किया था लीड, इसको लीड किया था प्रीतम सिंह जेतवात ने, ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, शायद आपसे पूछी जा सकती है। नेक्स्ट देखते हैं अपन।
सो सेवन्थ क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कई बार मैंने आपसे डिस्कस भी किया, the Yelahanka air force station, ठीक है, hosted air India show, aero India show, ये कौन सी सिटी ने होस्ट किया था? तो ये होस्ट किया था बेंगलुरु ने। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन आपको ये देखने को मिल सकता है। अगर मैं आपसे बात करूं बेंगलुरु ने और क्या होस्ट किया, तो एनर्जी वीक, ठीक है, एनर्जी वीक जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने होस्ट किया था वो कहाँ पे किया था? बेंगलुरु में, ठीक है। बेंगलुरु एक चीज़ और होस्ट कर रहा है, वो क्या कर रहा है? वो कर रहा है F I B A under eighteen tournament, ठीक है, तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे। नेशनल यूथ कॉन्फ्रेंस, ठीक है, नेशनल यूथ कॉन्फ्रेंस जो होस्ट की गई थी कहाँ पे? वो होस्ट की गई थी कर्नाटका में, ठीक है। तो ये अपन ने डॉट्स को कनेक्ट करा काफ़ी अच्छे से, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं। सो क्वेश्चन नंबर एट मैंने इस हिसाब से लिया है कि AFCAT हर बार कुछ ना कुछ फर्स्ट से रिलेटेड चीज़ पूछ लेता है, तो जो भी करंट में अगर फर्स्ट चल रहा है तो अपन उससे अवेयर रहते हैं, ठीक है। कोलम डिस्ट्रिक्ट अगर मैं आपको बताऊं has been declared as the first constitutional literate district बनी थी, तो ये कौन से स्टेट में आपसे पूछा जाएगा कि कौन से स्टेट में, तो ये है केरला में, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और क्या-क्या फर्स्ट हुआ है एक बार अपन वो डिस्कस कर लेते हैं आगे वाले पेज पे। तो अगर मैं आपसे बात करूं Wayanad, Wayanad become first district in country to provide basic documents to all tribals, ठीक है। वयानंद भी कहाँ पे है? वयानंद भी केरला में, ठीक है, आपसे पूछा जाएगा। वर्ल्ड का first palm leaf manuscript museum कहाँ पे आया? ये आया केरला में, ठीक है। वर्ल्ड की फर्स्ट अंडर वाटर मेट्रो कहाँ पे ऑपरेशनल होने वाली? ये होने वाली कोलकाता में, ठीक है। इंडिया का डीपेस्ट मेट्रो स्टेशन कहाँ पे सेटअप होगा? ये सेटअप होगा पुणे महाराष्ट्र में। प्लीज़ कोलकाता और इसको कंफ्यूज मत कीजिएगा, ठीक है। इंडिया का first green solar panel factory, ठीक है, बाय, बाय ल्यूमिनस, ठीक है, कहाँ पे आने वाली? ये आने वाली उत्तराखंड में, ये भी इंपॉर्टेंट है। और फर्स्ट दिव्यांग मिनिस्ट्री फॉर डिसेबल्ड ये किसने लॉन्च की थी? ये लॉन्च की थी महाराष्ट्र सरकार ने, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। और रेजर पे बना था become first India payment gateway to support credit cards on UPI, ठीक है। बाकी आपसे पूछेंगे नहीं, CDS लेवल का क्वेश्चन है, बाकी आप एक बार ध्यान रख सकते हैं। और एक चीज़ और बताऊं मैं, तमिलनाडु, तमिलनाडु बना था फर्स्ट स्टेट जिसने लॉन्च किया था खुद का क्लाइमेट चेंज मिशन, ठीक है। तो ये आपसे पूछा जा सकता है कि फर्स्ट में इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, तो ये आप ध्यान रखेंगे। इसकी पीडीएफ आपको मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा इंस्टेंट, तो आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं। अगर आपको स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चन AFCAT ने नहीं पूछा तो फिर तो क्या पूछा, ठीक है। Champion Koneru Humpy won the first ever silver medal in World Blitz Championship in Almaty, Kazakhstan. तो जैसा कि आप सबको पता ही होगा कि कोनेरू हम्पी कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं, तो वो हैं कहाँ से भाई, चेस से, ठीक है, चेस से रिलेटेड है, आप सबको पता चल चुका है। तो अगर मैं आपसे बात करूं, थोड़ा सा अपन स्पोर्ट्स से रिलेटेड डिस्कस कर लेते हैं ये और क्या-क्या इवेंट्स हुए, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मैं इवेंट की बात करूं तो हॉकी वर्ल्ड कप, ठीक है, हॉकी वर्ल्ड कप इसको होस्ट किसने किया था? इसको होस्ट किया गया था उड़ीसा, उड़ीसा इंडिया ने, ठीक है, भारत ने इसको होस्ट किया था। अब इसको जीता किसने? इसको जीता जर्मनी ने, ठीक है, इसको जीता जर्मनी ने। किसको हराया? किसको हराया? बेल्जियम को हराया, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन अपना हो गया, ठीक है। अब मैं आपसे बात करता हूँ अंडर 19 वर्ल्ड कप, जो इनॉग्रल अंडर 19 वर्ल्ड कप था वो किसने जीता? वो जीता भारत ने, ठीक है, भारत ने जीता। होस्ट किसने किया था? होस्ट किया था साउथ अफ्रीका ने, ठीक है, साउथ अफ्रीका ने होस्ट किया था। और इस बार का जो वुमेन्स का वर्ल्ड कप चल रहा है वो भी कहाँ पे चल रहा है? वो भी साउथ अफ्रीका में चल रहा है। अगर मैं आपसे बात करूँ बार्सिलोना, ठीक है, बार्सिलोना, बार्सिलोना ने जीता था Spanish super cup, Spanish super cup, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और मैं आपको क्या बताऊं, हर बार पूछा जाता है कि कोई भी अगर ग्रैंड स्लैम होता है उसका विनर कौन रहा, ठीक है। तो इस बार का मैं बताऊं नोवाक जोकोविच, अब भी रिसेंटली एक ही ग्रैंड स्लैम हुआ है तो अपन वो ध्यान रख लेते हैं, वो उसको कौन सा ग्रैंड स्लैम था? ऑस्ट्रेलिया ओपन, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023। अब इसमें फीमेल्स ने किसने जीता? इसमें फीमेल ने जीता अयना सेबलेंका ने, अयना सेबलेंका, ठीक है, अयना सेबलेंका ने जीता ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023। अ, और इसमें क्या बताऊं मैं, अच्छा इंडिया ने एक चीज़ और होस्ट की थी, इंडिया ने होस्ट किया था T twenty world cup for blinds, ठीक है, T twenty for world cup blinds किसने होस्ट किया था? वो किया था भारत ने, वो जीता भी किसने था? भारत ने, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। इंडिया एक चीज़ और होस्ट करने वाला है, इंडिया होस्ट करेगा हैंडबॉल चैंपियनशिप, ठीक है, हैंडबॉल चैंपियनशिप होस्ट करेगा भारत, और ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखते हैं। सो लास्ट क्वेश्चन ये आपके लिए है और बहुत अपन ने अच्छे से कवर किया चीज़ों को। तो लास्ट क्वेश्चन है, Naatu Naatu won the best song at Golden Globe Awards 2023 is of which movie, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन AFCAT भी पूछता है, भले थोड़ी सी अच्छी लेवल का नहीं है ये क्वेश्चन, मैं जानता हूँ, बट ये क्वेश्चन इस टाइप के AFCAT पूछ लेता है। इससे अपन और भी चीज़ें देखेंगे। ब्रह्मास्त्र, के जी ए, कश्मीर फाइल्स, ट्रिपल आर, तो सबको पता है ये तो भाई ट्रिपल आर का ये सॉन्ग है, ठीक है, ट्रिपल आर का ये सॉन्ग है, सबको पता है ये, तो आप ये चीज़ ध्यान रखेंगे। क्या पता बाय चांस आ जाए और आपको नहीं ये रिमाइंड हो, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कौन सा अवार्ड और देख लेते हैं। तो अवार्ड से अगर क्वेश्चन ना आए तो बन, बात तो बनेगी नहीं AFCAT में। अगर मैं आपसे बात करूँ डी वाई चंद्रचूड़, ठीक है, डी वाई चंद्रचूड़ को अवार्ड मिला था, अपन वो देख लेते हैं, ठीक है। इनको कौन सा अवार्ड मिला था? इनको मिला था अवार्ड फॉर ग्लोबल लीडरशिप, ठीक है, ग्लोबल लीडरशिप का अवार्ड इनको दिया गया था, तो ये आप नाम याद रखेंगे। और कौन सा अवार्ड के बारे में बात करते हैं? अस्का पुलिस स्टेशन, ठीक है, अस्का पुलिस स्टेशन को मिला था बेस्ट पुलिस स्टेशन का अवार्ड, ठीक है, बेस्ट पुलिस स्टेशन का अवार्ड ये कहाँ पे? ये है उड़ीसा में, ठीक है। और कौन सा अवार्ड बताऊं आपको, वीना नायर, ठीक है, वीना नायर को अवार्ड मिला था बेस्ट टीचिंग स्किल्स, और ये अवार्ड कहाँ से मिला था, ये मिला था ऑस्ट्रेलिया से। आपको लग रहा होगा यार बहुत ज़्यादा डीप में बता रहे हैं सर, बट मैंने अभी AFCAT का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख रहा था, उसमें इस टाइप का क्वेश्चन पूछा था कि ऑस्ट्रेलिया का ये अवार्ड था और भारत की किस व्यक्ति को मिला था, तो इसलिए मैंने ये चीज़ ऐड ऑन कर दी, है ना। अगर मैं बात करूँ एस एस राजमौली जी, ठीक है, एस एस राजमौली कौन नहीं जानता इनको, तो इनको ये अवार्ड दिया गया था ट्रिपल आर के लिए, ठीक है, ट्रिपल आर के लिए अवार्ड दिया गया था new year, New York critics award, new year, New York critics award ये दिया गया था। ये कौन सा दिया गया था, बेस्ट डायरेक्टर के लिए, ठीक है, बेस्ट डायरेक्टर के लिए दिया गया था। और कौन सा बताऊं आपको, अच्छा सागर ओवलाकर, सागर ओवलाकर, सागर ओवलाकर को अवार्ड मिला था Arjuna award for Mallakhamb, Arjuna award for Mallakhamb, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। और इसमें अपन और दो तीन अवार्ड देख लेते हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है। बाकी तो मैंने पूरी कोशिश करी है कि अच्छे अच्छे अवार्ड्स आपको बता दिए, वो प्रीवियस ईयर से पूरे ढूंढ के सब अच्छे से कवर कर लिए अपन ने। दादा भाई सा, दादा साहब फाल्के अवार्ड जब भी रिसेंटली घोषित हुए तो आपको याद रखना है बेस्ट एक्ट्रेस, ठीक है, बेस्ट एक्ट्रेस किसको मिला, ये मिला आलिया भट्ट को, ठीक है, आलिया भट्ट को। और बेस्ट एक्टर किसको मिला, बेस्ट एक्टर मिला रणबीर कपूर को, ठीक है, रणबीर कपूर को। और बेस्ट मूवी अगर आपसे पूछ ली जाए, बेस्ट मूवी राइटिंग के लिए क्षमा चाहूँगा, बेस्ट मूवी मिली कश्मीर फाइल्स को, ठीक है, कश्मीर फाइल्स को। और best movie of the year किसको मिली, best movie of the year मिली आ, अपनी कौन सी, ट्रिपल आर को, ठीक है। मैं इसलिए अपना वीडियोस थोड़े शॉर्ट्स रखता हूँ कि भाई छोटे वीडियोस होते हैं तो इंटरेस्ट आता है पढ़ने में। अगर पाँच पाँच छः छः घंटे के वीडियोस में पढ़ाने लगूँ तो मैं भी बहुत अच्छे से जमा जमा के लिख सकता हूँ, ठीक है। बट आपको राइटिंग मैटर नहीं करना चाहिए, कंटेंट मैटर करना चाहिए, ठीक है। और मैं आपको क्या बताऊं, अभी रिसेंटली एक बाफ्टा, बाफ्टा, बाफ्टा अवार्ड्स घोषित हुए हैं, उसमें सिर्फ आपको ये याद रखना है all quiet in the western front, all quiet in the western front, ठीक है, वेस्टर्न फ्रंट को बेस्ट मूवी मिली, बस आपको ये याद रखना है बाफ्टा से रिलेटेड, ठीक है। और जो आपको पता है कि चेलो शो, ठीक है, चेलो शो जो एक गुजराती डॉक्यूमेंट्री है, ये ऑस्कर में नॉमिनेट हुई थी, ठीक है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। ऑस्कर तो वैसे अभी मार्च के एंड में अनाउंस होंगे, बट मैंने आपको ये चीज़ बता दी है, ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। This video is presented by me, my name is Sagar Gupta. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए अपना ध्यान रखिए and all the very best for your AFCAT examination. आप, मैं चाहूँगा कि आप अच्छे से अच्छा स्कोर करें, 200 प्लस स्कोर करके अपना जो भी ड्रीम जॉब है वो उसे हासिल करें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।